Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Radiation Physics of DRT part first. जैसा कि आपको पता है रेडिएशन फिजिक्स में अपना टॉपिक चल रहा था Electricity and Magnetism। Electricity के बारे में हमने इसका सारे टॉपिक्स कंप्लीट कर लिए थे। अब हमारा यहाँ पे Magnetism हमने स्टार्ट किया था लास्ट लेक्चर के अंदर, ठीक है। Magnetism के अंदर हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी, जैसे मैग्नेटिक फील्ड हुआ, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स हुआ, मैग्नेट क्या होती है, Magnetism प्रॉपर्टी क्या होती है, ये सारी चीज़ें हमने लास्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस की थी। वो भी Electricity वाले कंपोनेंट्स या फिर टॉपिक के साथ में रिलेट करके। दैट मीन्स हमने Electricity को यहाँ पे साथ में लेके चले थे हम, उसके साथ हमने रिलेट किया था इन चीज़ों को और फिर हमने Magnetism को यहाँ पे समझा था, ठीक है। तो आज भी हम Magnetism के टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे, बट आगे का टॉपिक कंटिन्यू करने से पहले एक बार लास्ट लेक्चर का हम छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें Magnetism की, ठीक है, तो Magnetism से पहले हमें बात करनी होगी मैग्नेट की, कि कोई भी ऐसा सब्सटेंस या फिर कोई भी एक ऐसा मटेरियल जो क्या करे, जब आप उसको फ्रीली सस्पेंड करते हो तो वो खुद को नॉर्थ और साउथ पोल के अंदर स्टेबल कर लेता है। वो सब्सटेंस क्या कहलाता है, मैग्नेट कहलाता है। और जिस प्रॉपर्टी के कारण वो है यह सब कर रहा है, दैट मीन्स जब आप उसको फ्रीली सस्पेंड कर रहे हो दैट टाइम अगर वो खुद को नॉर्थ साउथ डायरेक्शन के अंदर स्टेबल कर रहा है तो वो प्रॉपर्टी क्या कहलाती है, Magnetism कहलाती है। या फिर कोई भी जो मैग्नेट है वो कैसे दूसरी मैग्नेट को या फिर दूसरे जो आयरन फीलिंग्स है मेटल्स को अट्रैक्ट करती है, वो प्रॉपर्टी क्या कहलाती है, उसकी Magnetism कहलाती है। अब Magnetism प्रोड्यूस कैसे होता है, जब इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं एटम के अंदर, दो प्रकार के मोशन होते हैं वहाँ पे, ठीक है, ऑर्बिटल मोशन और स्पिन मोशन, इनके कारण मैग्नेटिक मोमेंट प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब जो आपकी मैग्नेट होती है, मैग्नेट के चारों तरफ की वो जगह जहाँ पर कोई भी दूसरी, अगर आप मैग्नेट लेके आते हो या फिर दूसरा ऐसा सब्सटेंस जो फोर्स फील करे, वो फोर्स अट्रैक्शन का भी हो सकता है और रिपल्शन का भी हो सकता है, वो जगह क्या कहलाती है, मैग्नेटिक फील्ड कहलाती है, ठीक है। मैग्नेट के अंदर दो पोल्स पाए जाते हैं, एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है, ठीक है। अगर अब अपन यहाँ पे बात करें मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स की, ठीक है, तो magnetic lines of force same as it is electric field lines of force की तरह ही है, एक इमेजनरी लाइंस है, ठीक है, जो क्या करती है, मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करती हैं। इनके बारे में हमने पढ़ा था कि ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती हैं। अगर आप किसी भी मैग्नेटिक फील्ड लाइन के ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करते हो तो वो क्या करती है, उसकी मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन को शो करती है। इसके बाद में हमने एक चीज़ पढ़ी थी जिसका नाम था पोल स्ट्रेंथ।
सबसे पहले अपन बात करते थे पोल की क्या होती है। पोल यहाँ पे जो आपकी मैग्नेट है, मैग्नेट के अंदर दो पोल पाए जाते हैं, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल, ठीक है। तो यहाँ पे अपन बात कर रहे हैं एक पर्टिकुलर पोल की स्ट्रेंथ की, that means एक पर्टिकुलर पोल होता है उसमें कितनी स्ट्रेंथ होती है, that means उसके चारों तरफ की वो जगह जहाँ पे, ठीक है, एक मीटर की दूरी पे अगर अपन दूसरा पोल रखते हैं तो वहाँ पे वो फोर्स फील करता है ten to the power minus seventeen newton. और ये दोनों पोल्स कौन से फील्ड में रखे जाते हैं, that means जहाँ पे एयर नहीं होती है, वैक्यूम के अंदर रखे जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने अच्छे से डिस्कस की थी। आज हम बात करेंगे यहाँ पे एक नए टॉपिक की। वैसे तो आपका ये पढ़ा हुआ है बट कर लेते हैं डिस्कस इसको। Now we will discuss about the Coulomb's inverse square law, ठीक है। Electricity में भी हमने इस लॉ के बारे में डिस्कस किया था, अब यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे इसको Magnetism के अंदर, ठीक है। वहाँ पे क्या बताया था कूलाम इनवर्स स्क्वायर लॉ ने और यहाँ पे क्या बताया था, दोनों के दोनों लॉ आपके सेम है, बस वहाँ पे आपके इलेक्ट्रिक चार्जेस थे और यहाँ पे आप क्या लोगे, पोल लोगे, ठीक है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं कि अपन ने Electricity के अंदर क्या पढ़ा था। Electricity में हमने यह पढ़ा था कि जब अपन कोई भी दो यूनिट पॉजिटिव चार्जेस को आर डिस्टेंस पे रखते हैं तो उनके बीच में लगने वाला फोर्स, वो फोर्स अट्रैक्शन का भी हो सकता है और रिपल्सन का भी हो सकता है। उनके बीच में लगने वाला फोर्स उन दोनों चार्ज के मैग्नीट्यूड के प्रोडक्ट के तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और उन दोनों के बीच की डिस्टेंस के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ये चीज़ें हमने वहाँ पे डिस्कस की थी और वहाँ से हमने फॉर्मूला निकाला था F is equal to K Q one Q two upon R square. अब अपन बात करते हैं यहाँ पे Magnetism की। तो यहाँ पे Magnetism में आपके पास क्या होगा, चार्ज की जगह पे पोल आ जाएंगे, ठीक है। एक पोल आ जाएगा आपका एम वन, एक आ जाएगा यहाँ पे पोल स्ट्रेंथ एम टू, ठीक है। तो अगर अब आप इन पोल स्ट्रेंथ की बात करोगे यहाँ पे, तो अगर उसी फॉर्मूले को या फिर उसी आपका जो लॉ था कूलाम का, वो अगर हम यहाँ पे लगाते हैं तो ये इस तरीके से बनता है कि दोनों पोल स्ट्रेंथ के बीच में लगने वाला फोर्स, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा दोनों पोल स्ट्रेंथ के मैग्नीट्यूड के प्रोडक्ट के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा उन दोनों के बीच की डिस्टेंस के स्क्वायर के, ठीक है। The force between the magnetic poles is directly proportional. दो, कोई भी दो जो मैग्नेटिक पोल्स हैं उनके बीच में लगने वाला फोर्स, ये भी आपको पता है कि यहाँ पे ये फोर्स अट्रैक्शन का भी हो सकता है और रिपल्सन का भी हो सकता है। अगर आपके दोनों पोल्स सेम है तो रिपल्सन का होगा और अगर दोनों पोल्स डिफरेंट है तो अट्रैक्शन का होगा, ठीक है। Is directly proportional to the product of the pole strength. उन दोनों पोल्स की जो पोल स्ट्रेंथ है, ठीक है, उनके प्रोडक्ट के, that means उनके मल्टीप्लीकेशन के तो क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा and inversely proportional to the square of the distance between them.
और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, उन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के। जैसा कि अभी आप डायग्राम में देख सकते हो, हमने दो पोल लिए हैं, ठीक है, एक की पोल स्ट्रेंथ है यहाँ पे एम वन और दूसरे की पोल स्ट्रेंथ है एम टू। तो अकॉर्डिंग टू दिस और कूलम्ब्स लॉ, दोनों की अगर हम हेल्प लेके यहाँ पे कूलम्ब्स लॉ के सहायता से अगर यहाँ पे फॉर्मूला निकालें तो आपके पास फॉर्मूला आता है F is equal to K M one M two upon R square. जैसा कि आपका Electricity के अंदर आया था F is equal to K Q one Q two upon R square, same वही फॉर्मूला आपको यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पे चार्ज की बजाय यहाँ पे क्या मिल जाएगा आपको, मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ होगी M one and M two, ठीक है। सिंपल सा है, नॉर्मल कूलम्ब का inverse square law. If M1 and M2 are the pole strength of two magnetic poles which are separated by a distance r, then the force F is given by। यही बातें जो अपन ने अभी पीछे डिस्कस की, ठीक है, इनको यहाँ इन्होंने थ्योरेटिकली बताया है कि अपन कोई भी दो पोल स्ट्रेंथ लेते हैं M1 and M2, ठीक है, और उन दोनों को हम लोग आर डिस्टेंस से सेपरेट कर देते हैं। That means उनके बीच में डिस्टेंस कितनी है, आर है। तब आपका फोर्स एफ क्या होगा, F is equal to K M one M two upon R square, where K is equal to mu upon four pi and mu is the absolute permeability of the medium. यहाँ पे म्यू क्या है, मीडियम की एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी है, ठीक है। तो नॉर्मल बात करें फॉर्मूले की, तो आपका जो कूलम्ब इनवर्स स्क्वायर लॉ है Electricity में वो आपको बताता है F is equal to K Q one Q two upon R square, और आपका जो यहाँ पे Magnetism के अंदर आता है वो आपको बताता है F is equal to K M one M two upon R square, ठीक है। तो ये था आपका कूलम्ब्स का इनवर्स स्क्वायर लॉ। अब अपन बात करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की। Our next topic is intensity of the magnetic field. Magnetic field की तीव्रता।
इंटेंसिटी से अगर अपन यहाँ पे रिलेट करें तो इंटेंसिटी का मतलब जो आपने वहाँ पे पढ़ा था इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी, उसी से यहाँ पे रिलेट करेंगे अपन, ठीक है। अब यहाँ पे अगर अपन पढ़ते हैं the region in which a magnetic pole experience a force is called magnetic field. सबसे पहले अपन बात करते हैं मैग्नेटिक फील्ड की, ये पहले भी अपन डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी दोबारा बात कर लेते हैं कि ऐसा क्षेत्र जहाँ पे मैग्नेटिक पोल क्या कर रहा है, एक फोर्स फील कर रहा है, वो क्या कहलाएगा, मैग्नेटिक फील्ड कहलाएगा। जैसा कि इलेक्ट्रिक फील्ड में होता था, कोई भी चार्ज अगर फोर्स फील कर रहा है तो वो क्षेत्र क्या कहलाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड कहलाता है, ठीक है। It is actually the space surrounding the magnet in which the influence of the magnet is felt. Actually में होता है क्या है कि मैग्नेट के चारों तरफ की यह वो जगह होती है जहाँ पे अगर अपन बात करें दूसरी मैग्नेट को अगर अपन लेके आए तो वो प्रभावित होगी। इन्फ्लुएंस का मतलब प्रभावित होना, ठीक है। The force experienced by a unit north magnetic pole placed at a point in a magnetic field is a measure of the intensity और strength of the magnetic field at that point. जैसा कि आप लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड में पढ़ा था, इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, जब आप कोई भी चार्ज रखते हो एक पॉइंट पे, ठीक है, उसके चारों तरफ की जो जगह थी उसको आपने क्या बोला, इलेक्ट्रिक फील्ड बोला। अब ठीक है, वो जो इलेक्ट्रिक फील्ड जो क्षेत्र है उसका चारों तरफ जब आप वहाँ पे दूसरा चार्ज लेके आते हो, ठीक है, तो वो फोर्स फील करता है, ठीक है। वह कितना फोर्स फील कर रहा है किसी पॉइंट पे यह आप निकालते हो तो वो क्या कहलाती है, इंटेंसिटी कहलाती है। उसी लैंग्वेज में अगर हम यहाँ पे बात करें तो क्या होगा कि कोई भी एक यूनिट पोल, वो नॉर्थ पोल भी हो सकता है और साउथ पोल भी हो सकता है, आपने मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया, जिस पॉइंट पे रखा है वो उस पॉइंट पे कितना मैग्नेटिक फील्ड या फिर कितना फोर्स फील कर रहा है वो क्या कहलाएगा आपका, intensity of the magnetic field, ठीक है। बट यहाँ पे एक कॉन्ट्रा इंडिकेशन आता है। कॉन्ट्रा इंडिकेशन ये आता है कि जो आपका जो इलेक्ट्रिक फील्ड था वहाँ पे आपका सिंगल चार्ज एग्जिस्ट करता है, ठीक है, इसलिए आप किसी भी एक पॉइंट पे सिंगल चार्ज रख के इंटेंसिटी निकाल सकते हो। बट मैग्नेटिक फील्ड के अंदर या फिर आपके Magnetism के अंदर सिंगल पोल एग्जिस्ट नहीं करता है। इस वजह से ये जो लास्ट में आपने डेफिनेशन लिखी है, the force experienced by a unit north magnetic pole placed at a point in a magnetic field is a measure of the intensity और strength of the magnetic field at that point, ये जो डेफिनेशन है ये यहाँ पे रॉन्ग साबित होती है, because single pole कभी भी एग्जिस्ट नहीं करता है। इस वजह से इस डेफिनेशन के थ्रू आप intensity of the magnetic field नहीं निकाल सके। तो क्या करना होगा अपने को, नई डेफिनेशन, नया फॉर्मूला, नया डेरिवेशन। ये बात की थी अभी अपन ने केवल समझने के लिए कि किस तरीके से अपन इंटेंसिटी निकालते हैं। Since a unit magnetic pole does not exist, जैसा कि आपको पता है कि एक अकेला पोल कभी भी एग्जिस्ट नहीं करता है, This definition is not used to determine the intensity of the magnetic field. इसलिए यह जो डेफिनेशन अभी अपन ने पढ़ी है यह केवल इलेक्ट्रिक फील्ड में काम आ सकती है, बट मैग्नेटिक फील्ड या फिर Magnetism में काम नहीं आ सकती इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड को निकालने के लिए, ठीक है। Hence the concept of magnetic field is modified as follows. इसलिए मैग्नेटिक फील्ड के अंदर इस कंसेप्ट को कुछ मॉडिफाई किया गया, वो कैसे किया वो देखते हैं। The force experienced by a moving electric charge in a magnetic field is taken as the measure of intensity of the magnetic field. अब अपन ने क्या किया कि कोई भी एक मैग्नेटिक फील्ड है, कोई भी आपका क्षेत्र है जहाँ पे पूरा मैग्नेटिक फील्ड का क्षेत्र है, आपने वहाँ पे क्या किया, आपको पता है कि आप सिंगल पोल एग्जिस्ट नहीं हो रहता तो आप वहाँ पे सिंगल पोल नहीं ले जा सकते, तो आप वहाँ पे क्या करोगे, एक मूविंग इलेक्ट्रिक चार्ज लेके जाओगे, ठीक है। और वो जो मूविंग इलेक्ट्रिक चार्ज है वो जितना फोर्स फील करेगा वो आपको वहाँ पे क्या बताएगा, intensity of the magnetic field बताएगा, ठीक है। That means उस वो जितना फोर्स फील करेगा उसके बेस पे अपन intensity of the magnetic field निकालेंगे, ठीक है। आया समझ में? वहाँ पे जो आपके पास था Electricity के अंदर एक इलेक्ट्रिक फील्ड में आप लोग चार्ज, पॉइंट चार्ज को लेके जाते हो intensity of the electric field निकालने के लिए, उसी के अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ पे बात करें तो आपको मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एक पोल लेके जाना होगा, बट सिंगल पोल एग्जिस्ट नहीं करता। इस वजह से हम इस डेफिनेशन को या फिर इस डेरिवेशन को मॉडिफाई करके इस तरीके से करते हैं कि हम मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एक सिंगल मूविंग चार्ज को लेके जा रहे हैं और वो मूविंग चार्ज जितना फोर्स फील करेगा वो आपको इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बताएगा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो इंटेंसिटी एच से डिनोट की जाती है, कैपिटल एच से intensity of the magnetic field को अपन डिनोट करते हैं। बात करते हैं इसके मैथमेटिकल फॉर्मूला की, ठीक है। The force experienced by a positive charge Q moving with velocity v in a region of uniform magnetic field B is given by. हमने बात की यहाँ पे कि आपका जो मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, वो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड लिया है आपने और उसको आप बी से डिनोट कर रहे हो। अब आप उस मैग्नेटिक फील्ड में एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को लेके जाते हो जिसको आप क्यू से कंसिडर कर रहे हो, सपोज कर रहे हो, और मूविंग का मतलब वो मूव कर रहा है तो that means वहाँ पे उसकी वेलोसिटी आपने कंसिडर की है वी। अगर कोई भी positive charge Q V velocity से अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बी के अंदर मूव करता है तो वहाँ पे आप वो कितना फोर्स फील करेगा, वो फॉर्मूला आपके पास है F is equal to Q V B. F यहाँ पे है उस चार्ज के द्वारा फील किया गया फोर्स, क्यू चार्ज है, we charge की वेलोसिटी है और बी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है।
The magnitude of the force is given by F is equal to Q V B sine theta. अगर इसके अपन बात करें यहाँ पे मैग्नीट्यूड की, तो आपके पास फॉर्मूला डेराइव होके आता है F is equal to Q V B sine theta. वैसे देखा जाए तो इस फॉर्मूला का डेरिवेशन आपके ट्वेल्थ में था, आप लोगों ने पढ़ रखा है, बट यहाँ पे अपने सिलेबस में इसका डेरिवेशन नहीं है, इसलिए हम इसके डेरिवेशन को डिस्कस नहीं करेंगे। डायरेक्ट अपन फॉर्मूले की बात करते हैं, F is equal to Q V B sine theta. अब अपन बात करते हैं कि यहाँ पे थीटा क्या है, तो theta is the angle between V and B. जो आपके वी वेलोसिटी, किस वेलोसिटी से वो दौड़ रहा है, तो that means वो किस डायरेक्शन में दौड़ रहा है। आपका जो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, अगर उसी डायरेक्शन में वो दौड़ेगा तो that means वहाँ पे वी और बी के बीच में आपकी थीटा की वैल्यू जीरो होगी, और अगर वो उससे ऑपोजिट दौड़ेगा तो 180 डिग्री होगी, और अगर उससे परपेंडिकुलर दौड़ रहा है तो 90 डिग्री होगी। That means यहाँ पे डिपेंड करता है किस किस डायरेक्शन के अंदर आपका चार्ज क्यू मूव कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे अभी अपन ने बात की थी कि जो फोर्स फील किया जाता है वही क्या कहलाता है, इंटेंसिटी कहलाती है, और इंटेंसिटी को हम किससे डिनोट करते हैं, एच से। तो अपन यहाँ पे एफ को एच से रिप्लेस करते हैं तो आपके पास फॉर्मूला आता है H is equal to Q V B sine theta and the unit of the H is expressed in ampere metre inverse, ठीक है। और आपकी एच की यूनिट क्या होती है, एम्पियर मीटर इनवर्स होती है, ठीक है। एक बार दोबारा से समझ लो पूरे टॉपिक को, intensity of the magnetic field होता क्या है, इसको हम रिलेट करके चलते हैं intensity of the electric field से। इलेक्ट्रिक फील्ड में आप लोगों ने पढ़ा कि कोई भी एक इलेक्ट्रिक फील्ड है उसमें आप एक चार्ज को लेके आते हो किसी भी पॉइंट पे, और वो उस पॉइंट पे जितना भी फोर्स फील करता है वो क्या कहलाता है, intensity of the electric field कहलाती है। वैसा ही अगर हम यहाँ पे करें तो हमें क्या करना होगा, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एक पोल को लाना होगा, और वो पोल जितना फोर्स फील करेगा वो क्या कहलाएगा, intensity of the magnetic field कहलाएगा। बट जैसा कि आपको पता है सिंगल पोल एग्जिस्ट नहीं करता है कभी भी। अगर सिंगल पोल एग्जिस्ट नहीं करेगा that means आपकी ये थ्योरी यहाँ पे अप्लाई नहीं हो सकती, इसलिए आप इस थ्योरी को मॉडिफाई करोगे। मॉडिफाई करने के लिए आपने यहाँ पे क्या किया कि आप वहाँ पे पोल ना ला के मैग्नेटिक फील्ड में आप क्या ला रहे हो, एक मूविंग चार्ज ला रहे हो, और वो मूविंग चार्ज जितना फोर्स फील करेगा वो क्या कहलाएगा, यहाँ पे intensity of the magnetic field कहलाएगा। अगर अब इसकी बात करते हैं अपन फॉर्मूले की, तो यहाँ पे आप चार्ज लेते हो क्यू जो we velocity से मूव कर रहा है एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बी के अंदर, तो वहाँ पे वो फोर्स फील करेगा F is equal to Q V B sine theta. और अभी अपन ने बात की कि जो फोर्स फील किया जाता है वही क्या कहलाता है, इंटेंसिटी कहलाती है। तो यहाँ पे हम एफ को एच से रिप्लेस करते हैं और आपके पास इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला आता है H is equal to B sine theta, ठीक है। Now we will discuss about the next topic, magnetic flux. Magnetic flux क्या होता है? आपने बात की मैग्नेटिक फील्ड की, चुंबकीय क्षेत्र की, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स की बात की, ठीक है। अब अपन बात करेंगे यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स की। तो मैग्नेटिक फ्लक्स को समझने से पहले आपको पता होना चाहिए कि मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है और मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स क्या होता है, जो अभी अपन पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है कि जो आपकी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स है, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स है, वो किसी भी पर्टिकुलर सरफेस से गुजरती हैं, तो वो कितने सरफेस से गुजर रही हैं, या फिर अगर अपन इसको बात करें कि एक आप सरफेस एरिया फिक्स कर लेते हो, उस फिक्स एरिया में से आपकी कितनी फील्ड ऑफ लाइंस गुजर रही हैं। अगर अभी अपन यहाँ पे बात करें कि अगर आपके मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी ज़्यादा होगी तो क्या होगा, आपने एक एरिया डिसाइड किया, उस एरिया में से कितने निकलेंगे, फॉर एग्जांपल दस मैग्नेटिक लाइंस पास हो रही हैं, ठीक है। अगर जैसे ही आपकी इसके मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी कम होती है तो कम होने से क्या होगा, ये लाइनें दूर दूर हो जाएंगी और दूर दूर होंगी तब उसी एरिया से दस के बजाय आठ या सात लाइनें पास होंगी। That means उस वक्त आपके मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी कम है और पहले मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी ज़्यादा थी। तो that means कि एक पर्टिकुलर एरिया से कितने नंबर में मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स गुजर रही हैं, वही क्या कहलाता है, मैग्नेटिक फ्लक्स कहलाता है, ठीक है। किसी भी एक पर्टिकुलर एरिया से कितनी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स गुजर रही हैं, यही मैग्नेटिक फ्लक्स कहलाता है। A magnetic field can be represented by the magnetic lines of force. Magnetic field को जो आपका चुंबकीय क्षेत्र होता है उसको आप मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स से रिप्रेजेंट करते हो, ये चीज़ें आपने पढ़ रखी हैं। The tangent to the lines of force at any point give the direction of the magnetic field vector B. वो जो मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड को आप बी से डिनोट करते हो, ठीक है। और जो आपके मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स है, अगर आप किसी भी लाइन पे टेंजेंट ड्रॉ करते हो तो वो टेंजेंट उस मैग्नेटिक फील्ड बी की आपको क्या बताती है, डायरेक्शन बताती है, ठीक है। The total number of magnetic lines of force passing through a surface is called magnetic flux. किसी भी एक सरफेस से या फिर किसी भी एक पर्टिकुलर एरिया से कितनी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स गुजर रही हैं, ठीक है, वही क्या कहलाता है, मैग्नेटिक फ्लक्स कहलाता है। एक बार इस लास्ट लाइन को दोबारा से पढ़ लो। The total number of magnetic lines of force, magnetic of lines of force के total number passing through the surface, किसी भी सरफेस से पास होने वाले क्या कहलाता है, मैग्नेटिक फ्लक्स कहलाता है, ठीक है। सारे के सारे आपके सिंपल टॉपिक है, ट्वेल्थ के अंदर बेसिक कंसेप्ट्स में आते हैं, आपके पढ़ रखे हैं आप लोगों ने, बट अपने सिलेबस में है, इस वजह से हम इनको दोबारा पढ़ रहे हैं और इनका डेरिवेशन अपने पास यहाँ पे सिलेबस में नहीं है, इस वजह से डेरिवेशन हम यहाँ पे नहीं कर रहे हैं।
If phi is the magnetic flux passing normally through an area A and if the magnetic field B is uniform then, अब अपन बात करते हैं कि आपने मैग्नेटिक फ्लक्स को किससे डिनोट करते हो, आप फाई से डिनोट करते हो, और वो जो एरिया जिसमें से मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स गुजर रही है वो आपने कितना लिया है, ए लिया है, और आपका मैग्नेटिक फील्ड क्या है यहाँ पे, यूनिफॉर्म है, और वो कितना है, बी है। तो यहाँ पे फाई की वैल्यू आपको मिलती है phi is equal to B dot A. The magnetic flux expressed in the weber, magnetic flux की जो यूनिट होती है या फिर उसको अपन एक्सप्रेस करते हैं वेबर के अंदर एक्सप्रेस करते हैं। नॉर्मल सी बात है, मैग्नेटिक फ्लक्स कोई हार्ड नहीं है, इतना ही है कि एक पर्टिकुलर एरिया से या फिर एक पर्टिकुलर सरफेस से कितनी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स गुजर रही हैं वही आपका मैग्नेटिक फ्लक्स कहलाता है। मैग्नेटिक फ्लक्स को आप फाई से डिनोट करते हो। Now we will discuss about the next topic which is magnetic dipole moment. ठीक है, अब अपन बात करते हैं यहाँ पे मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट के बारे में। मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट क्या होता है ये समझ लो आप कि जब आप कोई भी मैग्नेट को एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखते हो तो उस पर कितना फोर्स लगता है और वो किस तरीके से लगता है। ठीक है, The magnetic dipole moment of a magnet is defined as the couple force acting on a magnet placed at right angle of the uniform magnetic field. कोई भी आपने एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड लिया, उसके अंदर आपने 90 डिग्री के एंगल पे एक मैग्नेट को रख दिया। अब उस मैग्नेट पे क्या लगते हैं, दो फोर्स लगते हैं। ठीक है, वो जो दो फोर्स होते हैं, जो कपल फोर्स होता है, वही क्या कहलाता है, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट कहलाता है। अब लगता है किस तरीके से है, कंसीडर ए बार मैग्नेट, अपन लेते हैं एक बार मैग्नेट, ठीक है, जिसकी लेंथ कितनी है, टू एल। अपन ने सपोज किया कि उसकी लेंथ टू एल है, and poles strength M for each pole, उसके दो पोल होंगे, हर पोल की पोल स्ट्रेंथ कितनी ली है आपने, एम ली है। Placed in a uniform magnetic field B, उस मैग्नेट को आपने एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बी के अंदर रख दिया है, making an angle theta with the direction B, और वो जो मैग्नेटिक फील्ड है आपका यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है उससे वो थीटा एंगल बना रही है, that means वो मैग्नेट थीटा एंगल बना रही है। तो उस वक्त then the magnetic dipole moment is given by M is equal to M two L B sine theta. ठीक है, आपका जो कैपिटल एम होता है वो डिनोट करता है मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट को, और जो स्मॉल एम होता है वो डिनोट करता है पोल स्ट्रेंथ को। और यहाँ पे आपके पास आपका फॉर्मूला मिलता है मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट का, capital M is equal to small M two L B sine theta. The unit of magnetic dipole moment is ampere metre square. इसकी यूनिट होती है एम्पियर मीटर स्क्वायर। अब इसका डेरिवेशन की अगर अपन बात करें कि ये फॉर्मूला आया कैसे, तो ये चीज़ें आपके सिलेबस में है नहीं, इसलिए मैं करा नहीं रहा हूँ, अदरवाइज अपन ये चीज़ें भी पढ़ सकते हैं। बट जो आपके जो है वो बेसिक कंसेप्ट्स हैं, आपको केवल इनके बारे में पता होना चाहिए, इसलिए ये टॉपिक्स डाले गए हैं आपके सिलेबस में।
तो इनके केवल आपके फॉर्मूले और डेफिनेशन आपको आनी चाहिए। वैसे देखा जाए तो डेरिवेशन आपको आना चाहिए बिकॉज आप ट्वेल्थ के अंदर डेरिवेशन पढ़ के आ चुके हो, ठीक है। तो ये आपका मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है, सिंपल सा M is equal to M two L B sine theta, और थीटा यहाँ पे एंगल है किसके बीच में, जो आपने bar magnet uniform magnetic field के अंदर रखी है वो किस एंगल पे आपकी रखी गई है, ठीक है। Thank you.